हेलो स्टूडेंट, आपने देखना शुरू कर दिया है Skill Direction. आज हम PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। एक एक स्टेट यूनिवर्सिटी है जहां पर लगभग एक सौ बासठ सीट निकला हुआ है PhD का। तो इसी के बारे में पूरा डिटेल्स बताएंगे, वीडियो के साथ बने रहिए। एक एक पॉइंट पर बहस होगी, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, इसमें अप्लाई करने से पहले आप उसको जान लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं उस Notification पे और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। तो देखिए Notification ओपन हो गया है। ये है G J U S T P H D university है, यहाँ पर PhD का Notification जारी हुआ है यहाँ पे। तो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई मांगता है, ये हिसार में है। तो इसमें किन किन सब्जेक्ट में है तो देख लीजिए, यहाँ पे कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में है, PhD कम्युनिकेशन मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी है, PhD प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है, PhD environmental science and engineering है, PhD केमिस्ट्री है। इसी तरह से PhD मैथमेटिक्स है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, और फिजिक्स है, और फूड टेक्नोलॉजी है, PhD in bio nano technology है, बायोटेक्नोलॉजी से बोलते हैं, और PhD bio nano technology, nano and technology है, इसमें भी है, और नैनो टेक्नोलॉजी माइक्रोबायोलॉजी है यहाँ पे देख लीजिए। PhD बिजनेस मैनेजमेंट है, PhD अप्लाई साइकोलॉजी है, और फार्मास्यूटिकल साइंस में भी PhD है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में भी आपको PhD का यहाँ पर मौका मिल रहा है। इसी तरह से आपको साइकोथेरेटिक थेरेपी है, यहाँ इसमें भी PhD है। इकोनॉमिक्स में है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिकल इंजीनियरिंग है और रीजनल स्टडी, इन सब में PhD का Notification जारी हुआ है, तो आप देख सकते हैं। नंबर ऑफ सीट की बात करें तो देख लीजिए आपको यहाँ कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में उन्नीस सीटें हैं, मास कम्युनिकेशन में भी यहाँ पे एक सीटें हैं, यहाँ पे प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में है वहाँ पर सोलह सीटें हैं, इन्वायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग में छः सीटें हैं, केमिस्ट्री में आपको तीन सीटें मिलेगी यहाँ पे। इसी तरह से आप देख लीजिए मैथमेटिक्स जो है यहाँ पे मैथमेटिक्स में आपको छः सीटें हैं, और फिजिक फिजिक्स में दो सीटें हैं, और फूड टेक्नोलॉजी में सात है, बायो नैनो टेक्नोलॉजी में आपको दस सीटें हैं, Haryana Haryana school of business में आपको चौदह सीटें हैं, और इसी तरह से देख लीजिए आपको अप्लाइड अप्लाइड जो साइंस है, अप्लाइड साइंस में आपको चार सीटें हैं, फार्मास्यूटिकल साइंस में चौबीस सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिकल इंजीनियरिंग में आपको अट्ठाईस सीटें हैं टोटल, इलेक्ट्रॉनिक में और इंजीनियरिंग में बाईस और अट्ठाईस है, दो जगह दो फेज में निकला हुआ है यहाँ पे। और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपको यहाँ पे पंद्रह सीटें हैं, साइकोथेरेपी में आपको फिजियोथेरेपी में सॉरी फिजियोथेरेपी में एक सीटें हैं, इकोनॉमिक्स में तीन है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डाटा साइंस में आपको तीन सीटें हैं।
टोटल मिला के लगभग एक सौ बासठ प्लस सीटें आपको यहाँ पे हो रहा है। तो इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर लीजिए, सीटें का ठीक ठाक है यहाँ पे। और देखिए इसी तरह से अब name of institute of regional study है, यहाँ पे भी दो सीटें हैं यहाँ पे। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करने की आपकी योग्यता कितना चाहिए यहाँ पे, तो आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए रिलेवेंट सब्जेक्ट में 55% मार्क के साथ। अगर S C S T O B C है तो आपको 5% का लेस मिलेगा, छूट मिलेगा यहाँ पे, आपको 50% मार्क चाहिए। ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो यूजीसी के अनुसार जो होता है यहाँ पे, ये भी उसी अनुसार यहाँ पे एडमिशन हो रहा है। यहाँ पे ये भी पूरा यूजीसी रूल रेगुलेशन को फॉलो करके यहाँ पे आपका एडमिशन मिलेगा। ये होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। और इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो देखिए आपका सात फरवरी से आपका फॉर्म अप्लाई शुरू हो गया है और अट्ठारह तक चलेगा। हो सकता है कि डेट बढ़ जाए, आप पाँच बजे तक अट्ठारह तारीख को आप फॉर्म भर के ऑनलाइन पे कर दीजिएगा। और last date of submission of online application form अट्ठारह तक ही देख लीजिए, बारह बजे रात तक जो भी करना है आप कर लीजिए। और डेट ऑफ इंटरव्यू हुआ कैंडिडेट है भी क्वालिफाई द fellowship, और देखिए आपको बीस तारीख तक हुआ। ये हो गया display of the merit list आपको इक्कीस फरवरी तक आपको जारी हो जाएगा यहाँ पे। और काउंसलिंग आपको तेईस फरवरी को होगा। Display of category wise second merit list आपको बन जाएगा चौबीस को, और डेट ऑफ काउंसलिंग आपको छब्बीस को हो जाएगा। और display of the seat remaining vacant अगर होगा तो यहाँ पर टेस्ट भी लिया जाएगा। अगर वैकेंट नहीं होगा तो आपका एंट्रेंस टेस्ट में आपको एडमिशन नहीं होगा। एंट्रेंस टेस्ट उसके बाद सोलह मार्च को कंडक्ट होगा और डिस्प्ले आपको उन्नीस मार्च को होगा, देख सकते हैं। फिर इंटरव्यू आपको बीस मार्च को होगा और डेट ऑफ डिस्प्ले आपको इक्कीस मार्च तक हो जाएगा। उसके बाद काउंसलिंग होकर आपका तेईस बाईस मार्च को काउंसलिंग होगा आपको। और डेट ऑफ कोर्स वर्क आपको उनतीस मार्च से शुरू हो जाएगा और commencement of course work examination आपको सितंबर में होगा। एनी how तो ये पूरा डिटेल्स में दे दिया गया है यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसेस आपको ऑनलाइन करना होगा। प्रोस्पेक्टस को इसको अच्छी तरह से देख ले, स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म अप्लाई करें। और एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो देखिए आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी आपको दो हज़ार लगेगा जनरल कैटेगरी के लिए। अगर एस सी और डी एस सी जो है आपको पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा, इकोनॉमिकली वीकर को आपको एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा। यहाँ पे एक बात क्लियर करते हैं कि आपको ये जो यूनिवर्सिटी है हिसार में है, यानी हरियाणा स्टेट में है, तो आप अगर रिजर्व कैटेगरी में भी आते हैं तो आप अगर अदर स्टेट के हैं और यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जनरल में काउंट किए जाएंगे। हर चीज़ आपको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। आप जनरल में हो गए, चाहे आप S C S T E W S ही क्यों ना हो, ये बात गौर से ध्यान में रख लीजिए। आप यहाँ पे जनरल में काउंट किए जाएंगे, सिर्फ स्टेट ऑफ हरियाणा के स्टूडेंट ही, कैंडिडेट ही यहाँ पे इस रिजर्वेशन का लाभ उठा सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस का आपको बता दिए प्रोसेस क्या है, यहाँ पे काउंसिल होगा सेपरेट, और उसके बाद अगर सीट बचेगा तो आपको है टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाएगा। मेंशन किया गया है आपको, वैकेंसी सीट आपको बता दिए हैं, डिक्लेरेशन ऑफ एंट्रेंस टेस्ट के बाद वो होगा। और जो नेट जे आर एफ या कोई भी आपको एलिजिबिलिटी है, जी पैट है तो आप वैलिड है तो आपके लिए नेशनल लेवल का, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। नेशनल fellowship है ओबीसी तो भी आप यहाँ पर the seat of the offer by the candidate mention कर दिया गया है, जैसा कि मैंने बता दिया है। मेरिट लिस्ट क्राइटेरिया क्या है देख लीजिए यहाँ पे। तो मेरिट लिस्ट क्राइटेरिया यहाँ पे है कि चालीस परसेंट वेटेज आप मास्टर डिग्री को दिया जाएगा और तीस percent weightage of marks in bachelor degree को दिया जाएगा और तीस परसेंट आपको परफॉर्मेंस ऑफ इंटरव्यू पर दिया जाएगा। और ये टोटल हंड्रेड मार्क्स का हो जाए, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। और अदर कैंडिडेट को देखिए जो तीस परसेंट आपको दिया जाएगा मास्टर डिग्री का, ये किसको दिया जाएगा, जो एंट्रेंस टेस्ट पास हो जाएंगे उनको दिया जाएगा तीस परसेंट आपको डिग्री मार्क्स का दिया जाएगा, ट्वेंटी परसेंट वेटेज और बैचलर डिग्री को दिया जाएगा और थर्टी फाइव परसेंट आपको एंट्रेंस टेस्ट का वेटेज रहेगा, फिफ्टी परसेंट आपका इंटरव्यू का रहेगा, उसके बाद इन्फॉर्मेशन एडमिशन होगा। ये यूनिवर्सिटी रिसर्च fellowship, fellowship भी यहाँ पे अवेलेबल है, देख लीजिए यहाँ पे आपको पंद्रह सौ रुपया, पंद्रह हज़ार रुपया देखो क्या लिखा है, each, each eligible department will have two fellowship every year, the amount of the fellowship is पंद्रह हज़ार यहाँ पे पर मंथ दिया जाएगा। After confirming of registration it will be tenable two years तक आपको मिलेगा एडमिशन यहाँ दिया, थर्ड ईयर वाइस चांसलर के रिकमेंडेशन पर आपको मिलेगा, एलोकेशन आप मिलेगा। तो यहाँ पर fellowship भी अवेलेबल है और कंटीजेंसी आपको दस हज़ार दिया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि आपको fellowship भी पंद्रह हज़ार मिलेगा, दस हज़ार कंटीजेंसी मिलेगा आपको हर ईयर में। और ये यूनिवर्सिटी है जीएसटी, अब इसके जी जे जी जे यू एस टी है, हिसार में है, तो इसको आपको प्रोस्पेक्टस भी देख लीजिए एप्लीकेशन में वेबसाइट पर इसको इसके बारे में बता देता हूँ, आप उसको भी देख लें। तो देखिए हम यूनिवर्सिटी पाया गया है, यह है G J U S T just G just A C dot in पे यूनिवर्सिटी है यहाँ पे। और ये गुरु गोविंद गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी है, हिसार में है ये, हिसार में हरियाणा में है ये। और ये ए, ए प्लस यूनिवर्सिटी है, ए ग्रेड इसको नैक द्वारा मिला हुआ है, तो एक अच्छी यूनिवर्सिटी मानी जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे एडमिशन का Notification जारी हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे। और आपको अप्लाई करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे आप क्लिक करके आप अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा एडमिशन का रिटर्न टेस्ट का सबका ओपन हो जाएगा यहाँ पे और यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं पीएचडी के लिए। देखिए गुरुजम Guru Jambheshwar university science and technology Hisar में खुल गया है पीएचडी का। यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज यहाँ पे दे दे रहा है, अभी अवेलेबल नहीं है। देखिए ऑनलाइन अप्लाई करने का है, डाउनलोड प्रोस्पेक्टस है यहाँ पे की, तो पूरा जो भी सीट डिस्ट्रीब्यूशन भी यहाँ पे क्लियर कर दिया है। तो यहाँ पे सीट डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं, यहाँ पे ओपन हो जाएगा और जो भी इंफॉर्मेशन है देख लीजिए यहाँ पे ये दिया है, मैं इसी से मैंने बताया है इस तरह से। और प्रोस्पेक्टस भी यहाँ पे अवेलेबल है और हेल्प डेस्क भी है यहाँ पे, तो कोई भी आपको जानकारी लेना है तो ले सकते हैं। ये सब अब हम प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। ओपन हो रहा है, थोड़ा टाइम ले रहा है। तो देखिए यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ पे देख लीजिए आप, यहाँ पर डेट भी दे दिया गया है यहाँ पे कि लास्ट डेट ऑफ अठारह फरवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। Last date of the online payment अठारह तक पर सेम टाइम में आप कर सकते हैं। Last date of final submission of application form अठारह तक है। तो पूरा डिटेल्स में आपको बता दिया है। यहाँ पे पहले अगर, अगर आप नए हैं तो ये न्यू कैंडिडेट पर क्लिक कीजिए यहाँ पे, और न्यू कैंडिडेट पर क्लिक करके आप फॉर्म को अप्लाई कीजिए और उसके बाद ये कीजिएगा तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन का आपका पूरा अपना डिटेल्स डालिए इसमें। नीचे देखिए स्टार्ट पर करके ब्राउज़र का प्रोस्पेक्टस भी इसको पहले देख लीजिएगा यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ क्लिक कीजिए। जैसे ही यहाँ पर ग्रीन हो जाएगा तो यहाँ पर स्टार्ट रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए। और एप्लीकेशन फॉर्म आप सेलेक्ट कीजिए किसमें अप्लाई करना चाहते हैं। देखिए सिलेक्ट फॉर रेसिडेंशियल स्टेट, तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आप हरियाणा के हैं तो हरियाणा पर क्लिक कीजिए। अदर स्टेट का है तो अदर स्टेट का आप क्लिक कीजिए। तो अदर स्टेट पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आ जाएगा हरियाणा वाला, तो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे इसको आप अपेयरिंग क्या है पूरा डिटेल्स में भरिए आप। और यहाँ पे देख लीजिए सिलेक्ट एडमिशन, आप यहाँ पे personal full time part time करना चाहते हैं तो फुल टाइम या इसे थ्री अपेयरिंग थ्रू किस में करना चाहते हैं तो आप एंट्रेंस टेस्ट के हैं कि आप इसमें हैं स्कीम में हैं, चूज ऑफ स्कीम, तो यहाँ पे आपकी स्कीम कीजिएगा, इंटरनेशनल है, चाइल्ड है, आप किस में आते हैं, S R F awarded under the mentorship of the university है, किसमें है, तो जो भी है आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे एम्प्लॉई है या नहीं है तो जो भी देख लीजिए, और यहाँ पे यस या नो कर लीजिए। Have you obtain consent of teacher department, तो नो है, इस पर कर दीजिए। यूनिवर्सिटी तो नहीं है तो इस कर दीजिए। डिपार्टमेंट सेलेक्ट कीजिए, जो भी डिपार्टमेंट है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट है तो यहाँ पर मास कम्युनिकेशन भी सिलेक्ट कर लीजिए। और इसी तरह से आपका नाम डालिए और पूरा डिटेल्स इसी तरह से डालिए और, और पूरा भर दिए ईमेल आईडी और कंटेक्ट नंबर और ये कैप्चा भर के यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कीजिए। उसके बाद आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा और जो भी अपना डिटेल्स है उसके बाद भरिए। तो ये रहा PhD से रिलेटेड अपडेट। इस तरह के अपडेट के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि इस तरह का जो भी नोटिफिकेशन हो आपको तुरंत मिले। Thank you watching Skill Direction.
Hello student, आप पीएचडी करना चाहते हैं तो यह प्लेटफॉर्म आपके लिए है, क्योंकि Skill Direction पर पीएचडी से रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। पिछले एक महीने में Skill Direction ने 70 यूनिवर्सिटियों के PhD Admission Notification पर ऑन टाइम वीडियो बनाया है। PhD Admission Notification से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Skill Direction.